कुकिंग जंक्शन पे आप सबका वेलकम. आज मैं मटर पुलाव बनाऊँगी। सर्दी के मौसम में मटर पुलाव हरी चटनी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो मटर पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोरी मटर लिया है, नमक, लहसुन अदरक का पेस्ट, बासमती चावल एक के जी टमाटर दो से तीन मीडियम साइज़ का, हरी मिर्च चार से पाँच, धनिया, तीन प्याज बारीक काट लिया है, धनिया, सौंफ, तेज़पत्ता, दालचीनी, जावित्री, दो बड़ी इलायची, चार हरी इलायची। धनिया, सौंफ और इस सारे को भून लेंगे। चार टेबल स्पून तेल डालेंगे। तेल गरम हो चुका है, अब इसमें प्याज फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज फ्राई हो चुका है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है, इसमें थोड़ा प्याज निकाल लेंगे और टमाटर डाल देंगे। साथ ही डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तेजपत्ता, नमक, मटर। मटर डालने के बाद एक से दो मिनट इसे भूनेंगे। साथ ही ये मसाला जिसे दरदरा पीसे थे, धनिया और सौंफ, गरम मसाला, इसको डाल देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे चावल, साथ ही हरी मिर्च और थोड़ा धनिया। से तीन मिनट इसे भून लेंगे। भून चुका है, अब इसमें पानी डालेंगे। इस गिलास से दो गिलास चावल लिया था तो इससे तीन गिलास पानी डालेंगे। चावल गीला नहीं होगा। अब इस पे ढक्कन लगा देंगे। इसे खोलते हैं। गैस का फ्लेम हाई है और पानी सूख चुका है। अब फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे और लो फ्लेम पर इसे दम पर पाँच दस मिनट तक रखेंगे, जब तक चावल गल नहीं जाता।
और ये मटर पुलाव बनकर तैयार है। गैस को ऑफ़ कर देंगे। साथ ही इसमें फ़ूड कलर डाल देंगे। धनिया पत्ती और प्याज जो बचा कर रखे थे वो भी डाल देंगे। ये बहुत ही मज़ेदार से मटर पुलाव बनकर तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और कुकिंग जंक्शन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।